Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का NCERT का मैथ है और एक्सरसाइज 5.6 है। इसमें ट्रायंगल के बारे में दिया हुआ है, तो कई सारा ट्रायंगल होता है। यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर 2 दिया हुआ है, इसमें आप देख रहे हैं types of, type of triangle. तो यहाँ पे कई प्रकार का ट्रायंगल होता है जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, और इन सबको जब तक समझेंगे नहीं तब तक ये सारा क्वेश्चन हम लोग नहीं बना सकते हैं। तो बुक में पहले ही दिया हुआ है, बतलाया हुआ है कि ट्रायंगल्स किस तरह से हम लोग पहचान सकते हैं। तो आइए मैं आप लोग को बतलाता हूँ। एक पेपर ले लेते हैं, यहाँ पे मैंने इसको निकाल के रखा हुआ है। यहाँ पे देखिए, naming triangle, triangles based on sides, side के आधार पे ट्रायंगल का अलग-अलग नाम दिया गया है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है triangle having all three equal unequal sides is called a scalene triangle. तो पिक्चर भी यहाँ बना हुआ था, तो यहाँ पे मैं पिक्चर आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले बतला रहा है कि जिस ट्रायंगल का सभी साइड अनइक्वल हो, मतलब बराबर नहीं हो, उसको स्केलन ट्रायंगल बोला जाता है। तो सिंपली मैं एक छोटा सा बना के दिखा देता हूँ। ये सपोज इस तरह से लिए, ये हो गया, ये इतना बड़ा है और ये ज़्यादा बड़ा कर दिए, और यहाँ पे ये लगभग जो है ये दोनों इक्वल लग रहा है, लेकिन आप मान लीजिए कि ये है 2 है और ये 4 है और ये 5 है। अगर तीनों अलग है, साइड तीनों डिफरेंट है, तो इसी को स्केलन ट्रायंगल बोला जाता है। सिंपल सा समझना है, जिस ट्रायंगल का तीनों साइड बराबर नहीं हो उसको स्केलन ट्रायंगल कहते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है a triangle having two equal sides is called an isosceles triangle. ऐसा ट्रायंगल जिसका दो साइड इक्वल हो, सपोज यहाँ पे इस तरह से, इस तरह से, और यहाँ पे ये ले लेते हैं, ये ट्र-, ये साइड हो गया और ये साइड हो गया, ये दोनों इक्वल हो गया, तो ये दोनों इक्वल हो गया। इस तरह का ट्रायंगल जो होता है उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल कहा जाता है। सिंपली समझना है कि जिस ट्रायंगल का दो साइड इक्वल हो उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल कहते हैं। हो गया। उसके बाद नेक्स्ट दिया हुआ है a triangle having three equal sides is called an equilateral triangle. इसका नाम से भी पता चल रहा है इक्विलैटरल, मतलब है कि जिस ट्रायंगल का तीनों साइड इक्वल हो, ये भी इतना, ये भी इतना और ये भी इतना, तो यहाँ पे दिए, यहाँ दिए, यहाँ, तीनों इक्वल हो गया, तीनों बराबर। मान लीजिए ये 5 है तो ये भी 5 है और ये भी 5 है। तो इस तरह का ट्रायंगल जिसमें तीनों साइड इक्वल हो तो ऐसे ट्रायंगल को इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं। यहाँ तो जितना भी समझ में आ रहा है काफ़ी है, और अगर समझ में नहीं आ रहा तो जैसे ही इसका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वैसे फिर और समझ में आते जाएगा। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे हम लोग तीन ट्रायंगल कंप्लीट कर लिए, और यहाँ पे अब दिया हुआ है naming triangles based on angles. Angles के आधार पे, यहाँ पे एंगल्स के आधार पे हम लोग इसका नाम देते हैं। अभी हम लोग साइड के आधार पे इसका नाम दे रहे थे, अब एंगल्स के नाम पे देते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है if each angle is less than 90 degree then the triangle is called an acute angle triangle.
अगर किसी एंगल का तीनों एंगल जो है वो 90 डिग्री से कम है तो उसको एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहते हैं, क्योंकि उसका एंगल जो है एक्यूट है, कम है, 90 डिग्री से कम है। तो यहाँ पे एक पिक्चर बना के दिखाया गया है एक्यूट एंगल ट्रायंगल, यहाँ पे ये तीनों एंगल जो है वो 90 डिग्री से कम है। इस तरह का जो है एंगल इक्विलेटरल हो सकता है, तो इस तरह का एंगल जो है एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहा जाएगा। इसके बाद यहाँ नेक्स्ट दिया हुआ है if any one angle is a right angle then the triangle is called a right angle triangle. अब यहाँ पे जो लिखा हुआ है आपको अपना लैंग्वेज में समझिए, हिंदी में समझना है, जो लिखा हुआ है वो तो लिखा है। यहाँ पे समझना है कि जिस ट्रायंगल का एक एंगल, तीनों नहीं, एक एंगल 90 डिग्री हो, राइट एंगल हो, उसको राइट एंगल ट्रायंगल कहा जाता है। यहाँ पे देखिए ये जो पिक्चर बना हुआ है इसमें एक एंगल, ये जो है एफ, एक एंगल 90 डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री के एंगल में इस तरह का सिंबल दिया जाता है। तो ये ट्रायंगल जो है राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा, इस तरह से इसका नाम आता है। उसके बाद नेक्स्ट दिया हुआ है if any one angle is greater than 90 degree then the triangle is called an obtuse angle triangle. कोई ऐसा ट्रायंगल जिसका एक एंगल, एक एंगल देख रहे हैं, ये 90 डिग्री से ज़्यादा है, एक एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा हो तो उसको ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल कहते हैं। इस तरह से इसको ध्यान में रखना है और एंगल के बारे में जो भी क्वेश्चन आएगा तो इसको अगर हमें इसको याद रखते हैं तो सारा क्वेश्चन सॉल्व होते जाएगा। तो अब सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, उसको समझना है, तभी पता चलेगा कि उसका आंसर क्या होगा। Name the types of following triangles, ये किस तरह का ट्रायंगल है इसका नाम लिखना है, ठीक है। Triangle with lengths of sides, side के आधार पे पूछ रहा है, साइड जो है सेवन सेंटीमीटर हो गया, एट सेंटीमीटर हो गया एंड नाइन सेंटीमीटर हो गया, तीनों डिफरेंट है। तो तीनों जब डिफरेंट रहता है तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है स्केलन ट्रायंगल। एक्चुअली नीचे में यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आपको स्पेलिंग याद नहीं है तो आप यहाँ से देखकर लिख सकते हैं, लेकिन आपको स्पेलिंग याद कर लेना है। तो स्केलन ट्रायंगल हो गया, तो क्या हो गया, यहाँ पे ही लिख देते हैं इसका आंसर, ये हो गया स्केलन ट्रायंगल। अब यहाँ पे बी नंबर में इस तरह से ये ट्रायंगल दिया हुआ है A B C with A B इतना हो गया, इतना सेंटीमीटर, और ए सी इतना सेंटीमीटर हो गया and B C six centimetre, मतलब यहाँ भी, यहाँ और यहाँ, ये तीनों जो है यहाँ भी डिफरेंट है। तो इसका मतलब है कि ये भी स्केलन ट्रायंगल में आ जाएगा। तो यहाँ इसको डायरेक्ट ऐसे कर देते हैं, इसका मतलब हो गया ये ऊपर से ये स्केलन हो गया, ये ट्रायंगल, स्केलन ट्रायंगल, इसका आंसर ये हो जाएगा स्केलन ट्रायंगल। उसके बाद यहाँ पे C P Q R such that P Q equal to Q R equal to P R equal to five, मतलब ये सभी साइड जो है इक्वल है। तो इक्वल जिसका साइड रहता है उस ट्रायंगल का नाम क्या कहलाता है, इक्विलैटरल ट्रायंगल। तो यहाँ पे हम इसको लिख लेते हैं।
ये हो गया इक्विलैटरल ट्रायंगल। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट दिया हुआ है D E F with measurement, यहाँ पे डी जो है वो 90 डिग्री। तो जैसे कि हम बतलाए थे कि वन एंगल जो है किसी भी ट्रायंगल का वन एंगल 90 डिग्री है तो वह राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। तो राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे नीचे भी यहाँ दिया हुआ राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे लिखा हुआ है डी नंबर में, तो उससे आप लिख सकते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। ये हो गया राइट एंगल ट्रायंगल। उसके बाद नेक्स्ट दिया हुआ नंबर में X Y Z with triangle X Y Z with measure Y जो है 90 डिग्री है and X Y equal to Y Z, इसमें दो साइड इक्वल है और एक एंगल जो है वो 90 डिग्री है। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, आइसोसेलेस। जो इक्वल दो साइड इक्वल रहता है उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल बोला जाता है। आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल, इतना लंबा इसका नाम आ जाएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा इसका आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल। इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में दिया हुआ है एफ नंबर में ट्रायंगल एल एम एन, ये एक ट्रायंगल है विथ मेजरमेंट एल, एल का माप है 30 डिग्री और एम का 70 डिग्री और एन का 80 डिग्री। तो यहाँ पे ये तीनों जो है 90 डिग्री से कम है। तो जिस ट्रायंगल का तीनों एंगल जो है 90 डिग्री से कम होता है उसको बोला जा, बोला जाता है एक्यूट एंगल ट्रायंगल। तो इसका क्या हो जाएगा, एक्यूट। ये हो गया एक्यूट एंगल ट्रायंगल। इस तरह से इसका आंसर हम लोग कंप्लीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे ज़्यादा कुछ दिया हुआ नहीं, सिर्फ ज़्यादा इसमें समझना है, यहाँ विशेष बनाना नहीं है, बनाने में यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं लगेगा, तो समझना है विशेष करके। तो यहाँ पे देखिए सिंपली इसको मिला सकते हैं, three sides of equal length, ऐसा ट्रायंगल जिसका तीनों साइड इक्वल हो तो उसको बोला जाता है इक्विलेटरल। तो इक्विलेटरल कहाँ है, यहाँ पे है ई नंबर में। तो ई नंबर में हम लोग यहाँ पे लगा देते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, इसको मिला देते हैं ई नंबर। ये हो गया two sides of equal length, ऐसा ट्रायंगल जिसका दो साइड इक्वल हो तो वैसे ट्रायंगल को कहा जाता है आइसोसेलेस। तो यहाँ पे जी नंबर में दिया हुआ है, तो इसको हम लेके चलते हैं यहाँ से जी नंबर में, ये हो गया, ठीक है, टू का जी। उसके बाद whole sides are of different length, तीनों जो है अनइक्वल मतलब अलग अलग हो, तो वैसे ट्रायंगल को बोला जाता है स्केलन। तो स्केलन यहाँ पे दिया हुआ है फर्स्ट ए नंबर में, इसको करते हैं स्केलन ट्रायंगल, ये हो गया। फोर नंबर में यहाँ पे three acute angles, three acute angles, तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। तो कहाँ पे है एक्यूट एंगल, यहाँ पे लिखा हुआ है, ट्रायंगल पूरा नहीं लिखा हुआ है, तो यही होगा एक्यूट एंगल। तो इसको हम फोर नंबर से ले जाते हैं एफ में, ये यहाँ मैच कर गया। उसके बाद वन राइट एंगल, एक एंगल जो है राइट एंगल हो तो उसको राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं। तो राइट एंगल ट्रायंगल कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे है डी नंबर में। फाइव का डी चला जाएगा, यहाँ से लेते हैं और डी, ये हो गया।
वन ऑब्ट्यूज एंगल, तो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। तो सी नंबर में दिया हुआ है, सिक्स से सी में जाएंगे, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल ये यहाँ चला गया, ठीक है। अब एक बच गया और लास्ट जो बचा हुआ है यहाँ भी बी नंबर बचा हुआ है, तो ये बी नंबर में ही जाएगा। पढ़ लेते हैं फिर भी। One right angle with two sides of equal length, तो राइट एंगल तो होगा ही, उसके अलावा टू इक्वल लेंथ का मतलब होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आइसोसेलेस राइट एंगल, तो यही होगा। तो यहाँ से सेवन से बी नंबर में जाएगा, यहाँ से यहाँ हम मैच कर लेते हैं, ये हो गया। इस तरह से हम आसानी से इसको मैच कर सकते हैं। इसको एक दो बार तीन बार इस तरह से आपको ट्राई करके देखना है। और इसमें जो सबसे पहले ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट जो बतलाएं उसको आपको एक दो बार पढ़ना है, देखना है उसको ध्यानपूर्वक, तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको सावधानी से पढ़ना है। Name each of the following triangles in two different ways, you may जज the nature of the angle by observation. यहाँ पे दो तरह से इसका नाम बतलाना है कि ये कौन सा ट्रायंगल कहलाएगा। इसका साइड के आधार पे बतलाना है और एंगल्स के आधार पे भी बतलाना है कि इसका नाम क्या होगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं, सबसे पहले इसका साइड देखते हैं। यहाँ पे इसका दो साइड इक्वल हो रहा है और दो साइड इक्वल होने का मतलब होता है कि उस ट्रायंगल को आइसोसेलेस ट्रायंगल बोला जाता है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल ये है पहली बात। और दूसरी बात, ये जो है इसका एंगल जो है, इसे देखने से पता चल रहा है कि ये सभी एंगल 90 डिग्री से कम है, मतलब है कि ये एक्यूट एंगल ट्रायंगल भी है। तो इसको कैसे लिखेंगे, आइसोसेलेस एक्यूट एंगल ट्रायंगल, इस तरह से इसका नाम आएगा। इस तरह से इसका नाम आ जाएगा आइसोसेलेस एंड एक्यूट एंगल। इस तरह से ये ट्रायंगल दोनों तरफ से इसका नाम हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखते हैं ये तीनों साइड जो है डिफरेंट है, सेवनटीन एट फिफ्टीन। इसका मतलब है कि ये स्केलन ट्रायंगल हो गया, फर्स्ट में स्केलन हो जाएगा, उसके बाद ये राइट एंगल ट्रायंगल भी है, यहाँ पे एक इसका एंगल जो है वो राइट एंगल है, तो इसका मतलब है कि scalene and right angle triangle. इस तरह से इसका नाम हम लिख लेते हैं। इस तरह से इसका नाम हो जाएगा scalene and right angle triangle लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसको देखिए, ये थर्ड जो साइड है इसका कोई भी मेजरमेंट नहीं दिया हुआ है, ये सेवन है, ये सेवन है। इससे पता चल रहा है कि टू इक्वल साइड है और टू इक्वल साइड जहाँ पे रहता है उसको आइसोसेलेस बोलते हैं। उसके बाद एक एंगल इसका जो है ऑब्ट्यूज है 90 डिग्री से ज़्यादा, तो इसका मतलब है कि सबसे पहले ये आइसोसेलेस हो गया, isosceles and obtuse angle triangle, ये हो गया isosceles and obtuse angle triangle लिख सकते हैं, नहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से इसको हम डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट में दिया हुआ है ये दोनों मिल रहा है तो आइसोसेलेस तो हो गया साइड के अनुसार, और एंगल इसका एक राइट एंगल है तो आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा, और इसका ये तीनों ही इक्वल है तो सबसे पहले इक्विलेटरल हो गया, उसके बाद इक्विलेटरल में क्या होता है तीनों 90 डिग्री से कम होता है तो ये एक्यूट हो जाएगा, इक्विलेटरल एक्यूट एंगल ट्रायंगल हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये तीनों डिफरेंट है तो स्कैलन हो गया। उसके बाद एक ऑब्ट्यूज है, scalene and obtuse angle triangle, इस तरह से इन तीनों का नाम हो जाएगा। तो मैं एक ही बार तीनों का नाम दे देता हूँ। ये हो गया, इस तरह से हम लोग इसको लिख सकते हैं आइसोसेलेस एंड राइट एंगल, ये हो गया, और इक्विलेटरल एंड एक्यूट एंगल ये हो गया। स्कैलन, यहाँ पे तीनों डिफरेंट साइड है, स्कैलन एंड ऑब्ट्यूज एंगल, एक एंगल जो है वो 90 डिग्री से ज़्यादा है। इस तरह से हम लोग इसको कंप्लीट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 4, उसको कर लेते हैं। तो इसको सबसे पहले ठीक से पढ़ते हैं और समझते हैं। Try to construct triangles using match sticks, मतलब मैच स्टिक लेके, माचिस की तिली लेके आप ट्रायंगल बनाने की कोशिश कीजिए। सम आर शोन here, जो कि कुछ दिखाया गया है यहाँ पे, बनाया हुआ है, मैच स्टिक का फिगर लेके बनाया गया है। जैसे कि इसमें 1 2 3 4 5 यूज हुआ है, इसमें 1 2 3, ये सभी लाइन में 3 मैच स्टिक यूज हुआ है, इसका मतलब है कि 3 3 से 9 हो गया। तो इस तरह से दिया हुआ है। Can you make a triangle with, क्या आप इतने मैच स्टिक लेकर ट्रायंगल बना सकते हैं? तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने पहले Solve कर दिया है। यहाँ 3 मैच स्टिक लेकर आपको ट्रायंगल बनाना है। तो 3 मैच स्टिक लेते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे देख रहे हैं ये 3 मैच स्टिक यहाँ लिया हुआ है, तो इस तरह से तीनों साइड इसका इक्वल हो जाएगा। ये तीनों साइड इक्वल हो गया। तीनों साइड इक्वल का मतलब है कि उसका नाम हो जाएगा इक्विलैटरल ट्रायंगल, तो इसीलिए यहाँ पे इक्विलैटरल ट्रायंगल लिख दिए हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप बनाकर देख भी सकते हैं। सपोज माचिस लेते हैं और उसमें से 3 तिली ले लेते हैं, ये हो गया इसका 3 तिली, और इससे आप यहाँ पे बना सकते हैं। ये हो गया। इस तरह से 3 मैच स्टिक से हम लोग ट्रायंगल बना सकते हैं और ये तीनों साइड इसका इक्वल है। इक्वल होने का मतलब है कि इक्विलैटरल ट्रायंगल। बी नंबर में यहाँ पे 4 मैच स्टिक लेते हुए ट्रायंगल को बनाना है, तो इसमें एक मैच स्टिक और ऐड करते हैं। तो कहाँ पे ऐड होगा ये, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ट्रायंगल बनाने की कोशिश मैं कर रहा हूँ लेकिन ट्रायंगल नहीं बन रहा है। 4 मैच स्टिक से ट्रायंगल नहीं बनेगा, इसीलिए यहाँ पे मैंने लिखा है not possible. इसको हटा देते हैं, not possible because, क्योंकि a side is equal to other two sides, तो इक्वल टू सम ऑफ, तो यहाँ पे दो साइड का जोड़ करने से उसका जो मेजरमेंट होगा उसके बराबर एक ही साइड इसका हो जा रहा है। तो यहाँ पे सम ऑफ लिख लेते हैं, सम ऑफ, ये हो जाएगा not possible because a side is equal to sum of other two sides, और दूसरा जो दो साइड बच रहा है उसका इक्वल हो जा रहा है, तो इक्वल नहीं होना चाहिए।
तीसरा साइड जो होता है वो दो साइड का इक्वल नहीं हो सकता, इक्वल होगा तो फिर वो ट्रायंगल नहीं बनेगा, इक्वल होगा या उससे बड़ा होगा तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। उन दोनों साइड के सम से उसको छोटा होना चाहिए तभी ट्रायंगल बनेगा। इसके बाद यहाँ पे फाइव नंबर, ये सी नंबर में फाइव मैच स्टिक से बनाने के लिए कहा गया है, तो ऑलरेडी यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ है जो फाइव मैच स्टिक से बना हुआ है, तो इसका नाम भी पूछा गया है, तो नाम इसका आएगा आइसोसेलेस ट्रायंगल, क्योंकि दो साइड जब इक्वल होता है तो उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल बोलते हैं। ये हो गया। और यहाँ पे सिक्स मैच स्टिक से बनाते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो और यहाँ पे दो, ये अंदर वाला बाहर हो जाएगा, यहाँ नहीं रहेगा। तो यहाँ पे इसका एक साइड जितना बड़ा है वो तीनों साइड उतना ही बड़ा है, मतलब तीनों इक्वल है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है इक्विलेटरल ट्रायंगल। इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पे लिखा हुआ है कि remember you have to use all the available match sticks in each case. यहाँ पे सभी केस में जो अवेलेबल मैच स्टिक यहाँ पे जो दिया गया है उसको रखते हुए बनाना है। Name the type of triangle in each case, और जो ट्रायंगल बनेगा उसका क्या नाम होगा, किस तरह का ट्रायंगल होगा, तो यहाँ पे नाम दे दिया गया है इक्विलेटरल ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल और इक्वल इक्विलेटरल ट्रायंगल। और यहाँ पे इफ़ you cannot, यहाँ पे जैसे बतलाया जा रहा है कि if you cannot make a triangle think of reason for it, तो यहाँ पे ये ट्रायंगल जो है नहीं बना, तो इसके लिए रीजन यहाँ पे लिख दिया गया है। तो इस तरह से यहाँ पे कंप्लीट हो गया है एक्सरसाइज 5.6। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी हेल्प मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इसके अलावा अदर सब्जेक्ट्स के भी वीडियो हमारे चैनल में आते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।